गुड बॉर्निंग इस्टुडेंट्स, आज आप पढ़ेंगे अंग आखाँ, इसके पहले आप पढ़ चुके हैं, ओ, ओ आप इसको ऐसी लिखेंगे, जैसे में आपको बतारे हूँ, आपको मान देना और ऐसी ही लिखेंगे पहले आप हाफ सरकल बनाएंगे, फिर इसे में दूसरा हाफ सरकल जोइंट किया, फिर आपने पीछे से स्टिक नी प्यारी और यहाँ पे आपने फिर दूसरी डंडी लगाई और इसके उपर आपने ऐसे करके बिंदू लगाना है तो क्या है आपका यह अंग, क्या है अंग, इसके उपर बिंदू लगाके यह अंग का उचारां आ रहा है, और यह है आपका अहाँ इसमें भी आपने पहले हाफ सरकर बनाना है, जेस्ट इसमें दूसरा हाफ सरकर जॉइंट किया, फिर पीछे से डंडी और इसके पीछे से आपने दो इस तरह से बिंदू लगाने हैं और यह है आपका अहाँ, क्या है अहाँ, यह जो उचारां अहाँ का आदर है, यह जो दो बिंदू पीछे लगे हुए हैं, अगर इसको ऐसे देखो तो यह अहाँ है, और इसमें जो आपने दो बिंदू लगाए हैं, तो क्या है यह अहाँ फिर यह है आपका अंग इसको आपने इस तरह से लिखना है और इसके उपर आपने बिंदू लगाना है और बिंदू कहां पर आएगा आपका जो आपका ये पीछे से दर्बी लगा रखी है इसी के वह आपने क्या करना है बिंदू लगाना है और यहां पर आपने लिखना है जैसे उपर लिखा है अहा ऐसी आपने यहाँ पर भी लगाना है इसके पीछे क्या है जो अंग के बाद अहा आता है यह जो उचारण हो रहा है अहा यह क्यों हो रहा है इसके पीछे आपके दो बिंदू आ रखें फिर आपने क्या लिखना है अंग यह जो बिंदू है ऐसे देखो तो यह आ है लेकिन जब आपने इसके उपर यह बिंदू लगा है तो क्या बना अंग इस तरह से आप इसको क्या करेंगे अच्छी सी राइटिंग में लिखेंगे क्या है यह आपका अंग अहाँ इस तरह से पिछे से इसमें दो बिंदू आएगी और यह आपका बना अहाँ क्या है अहाँ अब क्या है अंग से क्या होता है अंगूर तो आपके आपने क्या बना रही है अंगूर के पिछे बनाएंगे क्या है यह अंग से अंगूर क्या है अंग से अंगूर उंगूर किस कलर के होते हैं गरीन कलर के क्या बने ये आपका है अंगूर के पिछे यह आप घर में खाएंगे और यह है आपका अहां क्या होता है खाली होता है अहाँ खाली अब जब आप इस तरह से पिक्चर बनाएंगे तो फिर आप क्या करेंगे लान करेंगे अंग अहा इसका उचारा धंग से करेंगे और ध्यान देंगे कि जब आंग बोले हैं तो आपने क्या बनाना है अंग के नीचे अंगुलारी पिक्चर और इसको अक्षर को और पिक्चर को प्याच करके पढ़ेंगे कैसे अंग से अंगूर अंग से अंगूर और अहा खाली अहा खाली इस तरह से आप इसको लान करेंगे ओके थैंक्यू